गुजरात पुलीस ने बिना किसी कारण के मुझे डिटेंड कर लिया उसके थोड़ी जेर के बाद वो डिटेंशन के उन्होंने अलग-अलग कारण दिया उसके छोड़ दिया डिटेंशन के विरोध में आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने कुछ शेरों में प्रदर्शन किया और उसके बाद पीजेपी के कुछ कारेकरताओं ने हमला किया और दोनों के बीच में जड़ब हुई और फिर जब मैं अभी आ रहा था तो रापरा में हमारी मेरी गाड़ी के उपर कुछ लोगों ने अटैक किया और मेरी गाड़ी का शीशा तोड़ दिया यह बहुत है दुर्भागे पून घटनाए हैं सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहता हूं कि मैंने पता कि आप इदिल्ली फोन करके हमारे जितने कारेकरता हैं उनका कहना है कि वो शांतिपून तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे लेकिन मुझे यह भी पता चला कि शायद जब बीजेपी के दफ्तर से कुछ पत्थर फेंके गए तो उस टाइम उत्तेजित होके हमारे कारेकरताओं ने शायद दो तिन पत्थर वापस फेंके मुझे लगता है यह ठीक नहीं है आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को तो ऐसा नहीं करना चाहिए और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं की तरफ से इस तरह की जो भी गलती हुई है उसके लिए मैं माफी मानता हूँ दूसरी चीज हमारे कई कारेकरता ऐसे हैं जो कि बहुत बुरी तरह से जखमी हुए हैं मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनको जल्दी वोस्वस्थ हों वो खुश रहें और जल्दी अस्पताल से वापस लोट कर फिर से देश के काम में लगें मुझे आज डिटेन ही तो किया था पुलिस ने मैं कारेकरता हूँ से या नरोध करना चाहता हूँ मैं अपने आपको बड़ा सोभागेशाली मानता हूँ कि आप सब लोग मुझे इतना प्यार करते हैं लेकिन केवल डिटेन करने से हमें इस तरह से अभी प्रोटेस्ट नहीं करना चाहिए हम तो जेल जाने के लिए तयार हैं अपनी जान देने के लिए तयार हैं तो केवल डिटेन करने से अगर हम लोग इतने उत्तेजित हो जाएंगे तो फिर ये ठीक नहीं रहेगा इसलिए मुद्दा भटक जाएगा जो असली मुद्दा है वो भटक जाएगा अगर इस तरह की चारो तरफ वाइलेंस फैल जाएगी तो हमें किसी भी तरह से उतेजित नहीं होना है दूसरी चीज़ मेरी जान की परवा मत कीजे मैं ठीक हूँ और मैं ठीक रहूँगा क्योंकि सच्चाई के रस्ते पर चल रहा है भगवान हमारे साथ है भगवान हमारी रख्शा कर रहा है तो मेरे को टिटेन करते ही आप लोग इस तरह से प्लीज मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, अभी भी खबर आ रही है कि कहीं अलग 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 शहरों में कुछ जगह प्रोटेस्ट करने की तयारी, कल से कोई प्रोटेस्ट नहीं करेगा, हमें यह नहीं प्रोटेस्ट करना, हमें हमारा असली काम है कि जो गुजरात के अंदर हम ल हमारी लड़ाई इन पार्टियों से थोड़ी है तो हमें बीजेपी के साथ बिलकुल नहीं उलजना है दूसरी चीज जो लोग आज हमारे खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो लोग भी अच्छे हैं लेकिन मुझे लगता है वो मिस्गाइड हो गए है और हम मुझे लगता ह है कि सच सच होता है सच जूट नहीं होता एक ना एक दिन उनको पता चलेगा कि वो जिस पार्टी के साथ हैं या जो रस्ते पर चल रहे है वो ठीक नहीं है वो सब लोग भी आ जाएंगे तो हमें किसी का इस तरह से वो नहीं करना वो लोग ये चाहते हैं कि मुद्दा भटक जाए अभी सुबह से हम लोग गुझरात में जगे जगे गए मोदी जी कह statistic हुआ हुआ है विकास हुआ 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 हम देखने गए विकास कहा हुआ तो यहाँ तो बहुत सारे घुटाले मिल रहे हैं प्राइमरी हेल्थ सेंटर एक गाओं में गए प्राइमरी हेल्थ सेंटर के नाम पे बिलकुल खंडर था वहाँ पूरा कुड़ा ही कुड़ा ही कच्रा ही कच्रा पड़ा हुआ था च्छतनी थी दिवारें टूटी हुई थी और वहाँ पर बताते है दो जार तीन में बना था तब से लेकि आज तक प्राइमरी हेल्ट सेंटर वो चला ही नहीं है और वो लोग बता रहे थे आसपास के कई गाओं में यही हालत है प्राइमरी हेल्ट सेंटर की स्कूलों की बुरी हालत है और जब बात की वहाँ पे तो पता चला भरष्टाचार का तो बहुती बुरा आलम है गुजरात के अंदर तलाटी के लिए 10-10 लाक रुपए की रिश्वत देनी पड़ती है एक लड़का मिला बोला जी मैंने असिस्टेंट रिजिस्टरार के नौकरी के लिए प्लाई किया था तीस लाक रुपए रिश्वत मांग रहे थे बीपील कार्ड जो है वो अमीरों के बने हुए गरीबों के लिए बने हुए इंदरावास योजना जिनके घर हैं उनको मिल जाती है जिनके घर नी हैं उनको ने मिलती है और उसके लिए भी पैसे देने पड़ते है एफ आयर दर्ज कराने के लिए पैसे देने पड़ते है यहाँ पे वैसे तो कहते हैं प्रोहीबिशन है, लेकिन बताते हैं कि शराब खुले हम बिकती है, और पुलीस पैसे लेके शराब बिकवाती है, तो चारो तरफ बुरा हाल है। मोदी जी कहते हैं बिजली 24 गंटे आती है, मुझे तो कई गाउं वाले मिले, बोले जी 3 गंटे आती है, 4 गंटे आती है, 6 गंटे आती है, पानी की बहुत किलत है जगे जगे, ये सारे मुद्दे निकल के आ रहे हैं, तो जिस विकास के मॉडल को इतना चारो तरफ गाया जा रहा था, उसकी पोल खुलती जा रही है, उसकी सचाही सामने आ रही है, जैसे मैं कहा सच सच होता है, सच जूट नी होता है, उसकी सचाही सामने आ रही है, अब वो लोग यह सारे हमले करेंगे, वो तो चाहते हैं कि इशू डाइवर्ट हो जाए, आज हो गया ना इशू तो मेरी सारे आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं से अनुरोद है, सिंपधाइजर से अनुरोद है, जो जो लोग इस मौवमेंट से उड़े हैं, हमें उनके साथ बिलकुल ने बिढ़ना, आपका इस वक्त काम है कि जो जो फाइंडिंग्स, गुजरात में अभी 25 टीम आई वो बिलकुल जूट था, गुजरात के अंदर किसी भी तरह का विकास नहीं हुआ है, और जिस तरह से आज वाइलेंस की गई, उससे ये लगता है कि मामला कुछ जादा ही गंभीर है, अभी तो हमें जो पता चला है, वो शायद बहुत कम पता चला है, मामला कुछ जादा ही और जो पत्थर खाता है, वो बहुत बहादूर होता है, तो पत्थर खाने के तयारी करना, लाठी खाने के तयारी करना, लाठी मारने के तयारी मत करना, और ये लड़ाई बहुत एहम है, बहुत लंबी है, जो जो लोगों को लगता है कि वो पत्थर खा सकते हैं, लाठी ख अरविं जी जिस तरह से आपको अज़ डिटेन किया गया उसके बाद अपने नरहेंग्र मुदी का जिस तरह से नाम लिया आपको नहीं लगता है उसके का रगारंद जो है आपके वॉलंटेश भढ़ेंडे हैं उसके कारँ लगए अरविंजी आपको जब डिटेन किया गया ना hospital में, hospital में गय थे सामी में, वो hospital, वो hospital referral hospital है, semi-specialized hospital है, और आपको बहुत बड़ी building है वो, और आपको यह जानके ताजयोब होगा, 31 bed का hospital के वो दो doctors थे उसमें, एक भी नर्स नहीं है हमाँ पे, तीन total staff है माँ पे, फूरा hospital खाली पड़ा हुआ था, एक भी patient नहीं था, 31 वन बेड्स थे, अंदर बेड्स में देख के आया, आदे बेड्स के ओपर तो गद्दी नी थे, मैं जब बाहर आया, मुझे कुछ लोगों ने बताया, कि आपके साथ जो पुलिस वाले थे, वो आपका एक एक मूवमेंट फोन के ओपर अपने सीनियर्स को बता रहे थे, अब पतरकार ने मुझे कहा कि आगे जिस शेर में आप जा रहे हैं, वहाँ पे आपको पुलिस रोकेगी और पुलिस आपको किसी भी बहाने से आगे जाने से मना करेगी, मैंने का ऐसा नहीं हो सकता, हमारे देश में कोई अमर्जंसी थोड़ी है, जन तन्स है हमारे देश में, इसे कैसे रोक सकता हैं, और फिर हम वहाँ पे गए, वहाँ पे डिपटी एसपी ने हमें रोका, और उन्होंने कहा, पहले तो उन्होंने का, आप मौडल कोड अफ कंड़क्ट का वाइलेशन कर रहे हैं, और आप वापस जाए, अब आप यात्रा नहीं निकाल सकते हैं, मैं हम 15-20 गाड़ियां साथ चल रहे हैं, यह allowed नहीं है बिना permission के, मैंने का कि अगर इन गाड़ियों के उपर आम आदमी पार्टी के sticker या poster लगे होते, तो इसको election campaign कहा जा सकता था, अगर इन गाड़ियों के अंदर आम आदमी पार्टी का परचार material होता, तो इसको campaign, हम 15-20 गा बाद कहता है, अच्छा आप traffic violation कर रहे था, इसका मतलब उसका model code of conduct वाला तो excuse बेकार था, कहता है कि traffic रुक गया था आपकी वज़े से, मैंने का वो अगर कारन था, आप मुझे आगे बता देते, हम अपनी गाड़ी वहां से चला देते, हम आगे बढ़ जाते, अगर traffic रु बता दूँगा मैंने लिखे हूं मैंना, मेरे पास कई सारे लोग आए थे, तो तरह का है, एक है घर की बिजली और एक है irrigation के लिए लोगों को जो बिजली जाए है, इरिगेशन के लिए बिजली तो शायद कहीं नहीं मिल रही है, जो सबसे पहले गाउं में गए थे उन्हो का क्या नहीं है, पी एच सी का जो सेंटर हम लोगों ने देखा रहा, उस गाउं के लोगों ने कहा, जी तीन गंटे बिजली आती है, मैंने कहा, ठीक से बताओ, घर की बिजली भी तीन गंटे आती है, बोले हाँ जी घर की बिजली भी तीन गंटे आती है, अज जिस तरह के हम आगे बढ़ेंगे लेकिन मैं फिर से यही कहना चाहता हूं कि हिंसा देश की समस्याओं का समधान नहीं है, हमें हिंसा नहीं करनी है यह बड़ा दुखदाई है जो भी आज शाम को हुआ है आपको भी लगता है कि मोदी आपकी यातरा से घबरा गए है जैसा आपकी पार्टी की कुछनेताओं ने कहा देखिए जो कुछ एक साल से प्रोपगेंडा चलाया जा रहा था विकास हुआ विकास हुआ विकास हुआ और ये विकास का मॉडल टाउट किया जा था आज वो सारी पोल पट्टी खुल रही है दिरे दिरे तो नैचरली थोड़ी नर्वसनेस तो है उन लोगों के दिमाग में तो अचानक कुछ लोग आए उनके हाथ में उनके हाथ में गंडे थे और उनके हाथ में काला जंडा था और उन में से एक आदमी ने हम मेरी गाड़ी का सामने वाला शीशे पे जोर से डंडा मारा तो वो पूरा शीशा क्रैक हो गया है मुझे नहीं पता कौन लोग है मुझे नहीं पता उन्होंने भीजा या नहीं भीजा लेकिन वो मोदी जिन्दाबाद के जिवाल हायाई के नारे लगा रहे थे लेकिन मैं फिस से कहना चाता हूँ पुलिस वाले भी आये थे मेरे पास कि हमें कंप्लीन लिखनी है मेरी उन लोगों से दुश्मनी थोड़ी है मेरी तो इस देश में ब्रष्टाचार और महंगाई से दुश्मनी है और ब्रष्टाचार और महंगाई दोनों बीजेपी और कॉंग्रेस राहूल गांदी और मोदी दोनों सब लोग कर रहे है अगर राज राहूल गांधी चले जाए मोधी आजाए कल मोधी चले जाए राहूल गांधी आजाए मनमौन सिंग आजाए स्थिती नहीं बदलने वाली देश ऐसा कैसा रहेगा अभी जी गुजात में आपके लिए आपके इस्तिती देखते हैं आपका पहला दीन है जो हम अपना पूरा करेंगे टूर पर सो साटेड़े तक लोग सबाव चुनाओ के हिसाव से में बात कर रहा है लोग सबाव चोटी चीज है चुनाओ में सीट इतनी आएंगी उतनी आए लगां नाम बताईए ताकि हम भी उनके विरुत में प्रशार कर सके या तो उनको उनके विरुत जनीर तयाची का दायर कर सके तो केधरिवाल जी का पत्र मुझे आया तो उसमें कुछ नाम नहीं लिखाए जी तो मुझे एक प्रस्ठ बरस्ट और दृष्ट लोग जाना न मैं इंडियागेस कलफसन में 2011 से दुड़ा हुआ था कुंधन, कुंधन राजबॉर नाम से मारूँ कुंधन कान इस हिंडयान मैं peng odor मैं इंड्यागेस कलफसन मुंबैी से दुड़ा हुआ था और लकी गुज़रत ख हुऊ ख हुआ नाम है मेरा अबी बहुक्चे बहुटा बिसे गतानों जो चौको लिम्हें खोलत सुजकत अनगी में जोरे के अजदान में नहीं है तर there